StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले दो दशक में अगर आप देखोगे तो mobile phone market की अगर हम बात करें भारत में, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि जो चाइनीज ब्रांड के मोबाइल फोन्स थे उन्होंने लहर मचा रखी थी। मतलब आप जिसको देखो उसके पास चाइनीज फोन के हेडसेट देखने को मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं पहले भी ये चीज हो रहा था और आज भी ऐसा नहीं है कि मोबाइल फोन के मामले में चाइनीज ब्रांड पीछे हैं। काफी ज्यादा शियोमी आप देख लीजिए, बड़ा मार्केट इसने कैप्चर कर रखा है। लेकिन क्या अब समय आ गया है कि जो चीपर चाइनीज मोबाइल फोन्स थे उनका अब अंत होगा, क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि मुकेश अंबानी की जो कंपनी है Jio, जो टेलीकॉम सेक्टर में है, वो सबसे सस्ता फोर जी फोन यहां पर निकालने जा रही है। ये आप देख सकते हो, Ambani Jio unveils twelve dollar, twelve dollar का मतलब आप समझ रहे हो आठ सौ रुपए, नौ सौ रुपए के आसपास इतने का फोर जी फोन जो है वो यहां पर लाया जा रहा है मार्केट में। इनफैक्ट ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। तो इसके बारे में हम एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको कुछ और भी चीजें बताऊंगा कि आखिरकार क्या कारण रहा जिसकी वजह से जो भारत के ब्रांड्स थे, जो भारत के अंदर सस्ते मोबाइल फोन ब्रांड बना रहे थे, वो आखिर चाइनीज ब्रांड के साथ कंपीट क्यों नहीं कर पाए, Jio क्या करने वाला है, वो सारी चीजें जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आप में से बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज मैं बता दूं कि प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी अगर आपको सिंगल बैच में करना है तो StudyIQ लॉन्च कर रहा है तीन live batches, pure English, pure Hindi या फिर इंग्लिश, कोई भी आप लैंग्वेज में लेना चाहते हैं हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। इसके अंदर मैं आपको बता दूं सभी क्लासेस लाइव होते हैं, पर्सनल मेंटर आपको दिया जाता है पूरे गाइडेंस के लिए, टेस्ट सीरीज होता है, मतलब कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं होती है। और अगर आप ऑप्शनल की तैयारी भी करना चाहते हैं साथ ही साथ, तो इस महीने बहुत सारे ऑप्शनल की शुरुआत हो रही है, वो भी आप ले सकते हैं। एंड इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए कुछ दिन पहले ही रिलायंस की जो सब्सिडरी है Jio प्लेटफॉर्म, उन्होंने अनाउंस किया कि फोर जी इक्विप्ड जो फीचर फोन होता है, देखो फीचर फोन का मतलब जो आपने देखा होगा ना, बहुत ही बेसिक फोन होते हैं, नोकिया वगैरह के आपको याद होंगे, बहुत ही आ, सस्ते फोन होते थे। और यहाँ पर मतलब जो एक बेसिक फीचर होता था उसमें आ, जैसे कि एसएमएस करना हो गया, आ, कुछ थोड़े कॉल्स वगैरह हो गए, वो सारी चीजें हुआ करती थी। लेकिन वही फीचर फोन अब फोर जी एनेबल्ड यहाँ पर रिलायंस ने लॉन्च किया है और इसका नाम बोला जा रहा है Jio भारत फोर जी। और इसका वैल्यू कितना होगा, हजार रुपए के अंदर, आठ सौ, नौ सौ, हजार रुपए के अंदर इतने सस्ते फोन आज के डेट में मुझे नहीं लगता कि इससे सस्ता कोई फोन बेच सकता है। और बाकी का अगर हम बात करें इंडियन ब्रांड्स की, उनका भी प्लान है कि जो इनएक्सपेंसिव स्मार्टफोन है उसको भी लाया जाएगा। मतलब भारत के जो ब्रांड्स हैं वो भी सस्ते सस्ते जो स्मार्टफोन्स हैं वो भी लेकर आएंगे। देखिए क्या है ना कि एक दशक पहले अगर हम देखें तो ऑलरेडी भारत के ब्रांड लूज आउट कर चुके हैं चाइनीज ब्रांड से। तो क्वेश्चन यह है कि क्या आज के मार्केट में इंडियन ब्रांड्स वापस से रिवाइव हो सकते हैं कि नहीं, वही हम डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहला तो क्वेश्चन यह है कि आखिरकार इंडियन ब्रांड्स पीछे कैसे हो गए। देखो, इसका सबसे मेन कारण है चाइनीज एक ब्रांड है शियोमी। आप सबको पता है शियोमी ने जिस तरह से भारत के अंदर एंट्री मारी थी और जिस प्रकार का प्राइस वॉर छेड़ा था, मतलब इतने सस्ते दाम में स्मार्टफोन सप्लाई करना स्टार्ट कर दिया था कि कोई दूसरा ब्रांड का फोन लेने के लिए रेडी नहीं था। मतलब कि हमारे देश में अगर हम एवरेज इंडियन की बात करें, अगर वो सात हज़ार, छः हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार रुपये खर्च करने के लिए रेडी है तो कहीं ना कहीं आपको दिख रहा था कि वो चाइनीज़ ब्रांड के पास ही जाएगा। क्यों? क्योंकि वो सारे हर एक फीचर्स दे, दे, देने को तैयार थे। अच्छे क्वालिटी के उसके अंदर आपको फोटोज़ भी देखने को मिल रहे थे, वीडियोज़ आप ले सकते हो। यहाँ पर जो स्मार्टफोन होता है ना, वो चाइनीज़ ब्रांड के द्वारा और स्पेशली शियोमी के द्वारा दिया जा रहा था। और स्पेशली यहाँ पर आपको ये भी चीज़ पता होना चाहिए कि चाइनीज़ ब्रांड का जो सप्लाई चेन था वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग था। वो सस्ते दाम पर फ़ोन को बनाकर लगातार भारत के मार्केट में उतारते जा रहे थे और इसी की वजह से उन्होंने भारत का जो मार्केट शेयर है मोबाइल फ़ोन के मामले में उन्होंने काफ़ी बड़ा हासिल कर लिया। और वहीं दूसरी तरफ जो भारत के ब्रांड्स थे उनका कॉस्टिंग ही इतना आ जा रहा था कि जिसकी वजह से वो चाइनीज़ ब्रांड के साथ कभी कंपीट ही नहीं कर पा रहे थे। चाहे आप शियोमी की बात करिए, ओप्पो की बात करिए या फिर जो साउथ कोरिया का सैमसंग हो गया, किसी से भी वो कॉम्पीट नहीं कर पा रहे थे। ऑल्दो अगर हम सैमसंग की बात करें तो सैमसंग ने कहीं ना कहीं अपना एक बेटर प्रेजेंस बनाया, चाहे मार्केटिंग कह लीजिए, और अच्छे क्वालिटी के फोन्स निकाले, जिसकी वजह से अगर हम हाई एंड फोन्स की बात करें तो उसमें सैमसंग लूज आउट नहीं किया। और चाइनीज ब्रांड बेसिकली ज्यादातर जो सस्ते मोबाइल फोन है उस प्रकार से जाने जाते थे और सस्ते मोबाइल फोन में इंडियन ब्रांड्स कहीं से भी टिक नहीं पाए और वो बेसिकली चाइनीज ब्रांड से हार गए थे। क्योंकि आपको समझना है कि अगर मान लो एक इंडियन ब्रांड है जो कि जो कि आठ हज़ार रुपए में मोबाइल फोन दे रहा है और दूसरी तरफ चाइनीज ब्रांड है जो कि आठ हज़ार रुपए में मोबाइल फोन दे रहा है, तो ये जो चाइनीज ब्रांड होता था वो आपको ज़्यादा मेगापिक्सल्स के वाले जो फोन्स हैं, फोटोज वाले फोन्स जो हैं वो आपको प्रोवाइड करता था। यहाँ पर आपको बेटर क्वालिटी की जो सर्विसेज हैं, यहाँ पर जो ऐप वगैरह हो गया वो आपको और, और रैम हो गया, जीबी हो गया, ये जितनी भी चीज़ें थी वो आपको चाइनीज ब्रांड में ज़्यादा देखने को मिल रही थी। और वहीं अगर हम इंडियन फ़ोन्स की बात करें तो वो चीज़ नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से ये कारण है कि हमारे इंडियन जो फोन ब्रांड्स के फ़ोन है वो कंपीट नहीं कर पा रहे थे। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि Jio की ये जो स्ट्रैटेजी आई है, Jio जो है हजार रुपए तक में फोर जी फोन लॉन्च कर रहा है, इससे क्या होने वाला है और आखिरकार Jio इसको इतने सस्ते दाम पर कैसे लॉन्च कर सकता है। देखो, सबसे पहले जो कि मैं आपको बता रहा था कि ये फीचर फोन होने वाला है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये स्मार्टफोन एकदम हाई एंड तरह का फोन होगा, ऐसा नहीं है, फीचर फोन होगा। लेकिन हाँ, इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर फोर जी होगा। आज के डेट में अगर आप देखोगे जो फीचर फोन की कॉस्ट आती है ज्यादातर वो लगभग आपको बारह सौ रुपए के आसपास देखने को मिलेगा। तो बेसिकली क्या है, अगर हम Jio की बात करें तो उसको, उसका जो डायरेक्ट कॉस्ट है वो कभी रिकवर नहीं कर पाएगा, क्योंकि Jio इतने सस्ते में मोबाइल फ़ोन दे रहा है आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये में कि वो डायरेक्टली कॉस्ट को कवर नहीं कर पाएगा। तो आखिरकार Jio फिर इतने सस्ते दाम पर कैसे दे पा रहा है? क्या वो लॉस में जा रहा है? नहीं। देखो Jio की प्लानिंग क्या है कि अल्टीमेटली अगर कोई भी यूजर ये फ़ोन लेता है मान लो साढ़े आठ सौ, नौ, नौ सौ रुपये का, तो ऑब्वियस सी बात है वो फोर जी के लिए रिचार्ज भी कराएगा। और रिचार्ज कौन सा होगा? Jio का फ़ोन है तो Jio का ही रिचार्ज होगा, जिसकी वजह से ये जो बंडल टेलीकॉम प्लान है और बाकी के जो सर्विसेज लेगा, इनका ऐसा मानना है कि चार साल में, मतलब क्योंकि फीचर फोन का जो लाइफ स्पैन आप देखोगे तो वो लगभग चार साल का होता है, तो चार साल के अंदर Jio लगभग हर फोन से पांच हजार रुपए यहां पर कमा लेगा। मतलब वो मोबाइल फोन तो सस्ते में दे दे रहा है, लेकिन जब उसको यूज करने की कॉस्ट आएगी उससे कहीं ना कहीं Jio अपना जो कॉस्ट है वो रिकवर करने की कोशिश करेगा। ये प्लान है और कहीं ना कहीं हो सकता है कि Jio इसमें सक्सेसफुल भी हो जाए। अगर हम भारत में बात करें यूजर बेस की और कौन से हम फीचर फोन की बात करें, अगर हम भारत में बात करें तो लगभग ढाई सौ से 330 मिलियन के आसपास आपको यूजर बेस देखने को मिलता है। और यहां पर आप देख सकते हो कि यूजर बेस जो सस्ते मोबाइल फोन है, फीचर फोन है, उसका लगातार घटते जा रहा है। 2021 में आप देख सकते हो 320 मिलियन लोग थे, फिर ये घटकर 275 हो गया और आज के डेट में लगभग 250 मिलियन के आसपास लोग हैं जो कि फीचर फोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। एंड ज्यादातर फीचर फोन्स में आपको टू जी एनेबल्ड देखने को मिलता है, फोर जी नहीं मिलता है। तो इसी की वजह से अब Jio क्या करना चाहता है कि जो लोग फीचर फोन का इस्तेमाल करते हैं, टू जी का इस्तेमाल करते हैं, उनको शिफ्ट कराया जाए फोर जी की तरफ। क्योंकि आप समझिए Jio के पास टू जी का लाइसेंस नहीं है, वो फोर जी का ही सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता है, फोर जी फाइव जी। तो यहां पर अब ये चाहेगा, और जाहिर सी बात है ना, जो लोग टू जी का इस्तेमाल कर रहे हैं उतने ही पैसे पे करके वो क्या चाहेंगे, वो चाहेंगे कि उनको फोर जी की सर्विस मिले। और इसीलिए बताया जा रहा है कि ज्यादातर, क्योंकि आज के डेट में आप देखोगे जो सबसे बड़ा हिस्सा है, जैसे आई आईटेल हो गया, लावा हो गया, नोकिया हो गया, ये जो फोन्स है ना, ये जो ब्रांड्स के फोन है फीचर फोन के मामले में इनका मार्केट शेयर सबसे ज्यादा है। लेकिन अब कहीं ना कहीं ये पूरा मार्केट शेयर आपको Jio का जो फोर जी फोन लॉन्च हुआ है उसकी तरफ जाते हुए देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर बेसिकली मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि जो ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है कि क्या Jio जो है वो चाइना के जो कंपनीज के स्मार्टफोन्स है क्या वो उसको किल कर देगा, लगता नहीं, क्योंकि Jio का जो मार्केट है वो कुछ अलग ही आपको देखने को मिल रहा है। वो जो फीचर फोन लोग इस्तेमाल करते हैं उनको ये लोग टारगेट कर रहे हैं बेसिकली। अब यहां पर क्वेश्चन है कि क्या जो बाकी के इंडियन ब्रांड्स हैं क्या वो रिवाइव हो सकते हैं? जैसे भारत की जो कंपनीज हैं, भारत के ब्रांड्स हैं कार्बन, लावा, माइक्रोमैक्स, देखो ये लोग सोच रहे हैं कि पांच हजार के आसपास का जो फोर जी स्मार्टफोन है, फीचर फोन नहीं, जो स्मार्टफोन होता है वो ये लोग सस्ते दाम पर लॉन्च करने वाले हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर कि अब लोगों का अगर आप टेस्ट देखोगे तो वो सस्ते दाम वाले जो 5000 टाइप के फ़ोन होते हैं उससे अब धीरे धीरे शिफ्ट होकर वो 10000 वाले तक के फ़ोन में जा रहे हैं। ये पैटर्न देखने को मिल रहा है बेसिकली। तो अब क्या हो रहा है कि जो सस्ते स्मार्टफोन वाला मार्केट है, जो यूजर बेस है, वो अब लगातार श्रिंक होता जा रहा है और आगे आने वाले समय में भी ये वाला जो मार्केट है वो आपको लगातार श्रिंक होता हुआ देखने को मिलेगा। और एक्सपर्ट्स का भी ये कहना है कि अगर मान लो इसके अंदर बिजनेस कोई होता आज के डेट में तो जो सैमसंग हो गया और बाकी के जो चाइनीज ब्रांड्स हो गए वो इसके अंदर प्ले आउट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ऐसा देखने को मिल रहा है कि जो चाइनीज ब्रांड्स वगैरह अब इससे हटते जा रहे हैं। और आपको पता ही है कि एक भारत के अंदर सेंटिमेंट भी रिसेंटली जुड़ा था, जो गलवान वैली वाला इंसिडेंट हुआ, सरकार ने भी कुछ एक्शन लेने की कोशिश की, तो कहीं ना कहीं चाइनीज ब्रांड अब थोड़ा सा पीछे हटते जा रहे हैं। और अब बताया जा रहा है कि यहां पर जो थोड़े से महंगे फोन हैं, दस हजार रुपए के, बारह हजार रुपए के फोन, उसकी तरफ ज्यादा कॉम्पिटिशन बढ़ेगा। और इसीलिए यहां पर आप अगेन देख सकते हो यहां पर कि जो चाइनीज ब्रांड्स हैं वो अब दस हजार रुपए के नीचे वाले फोन फोन्स में इंटरेस्टेड नहीं है। अब उनका जो एवरेज सेलिंग प्राइस है वो बारह हजार से बढ़कर बीस हजार की तरफ शिफ्ट हो रहा है। मतलब चाइनीज जो फोन्स हैं, जो ब्रांड्स हैं, उनका भी अगर आप देखिए तो जो एवरेज सेलिंग प्राइस, मतलब कि कुछ फोन्स ऐसे होंगे जो तीस हज़ार के होंगे, पैंतीस हज़ार के होंगे, कुछ ऐसे होंगे दस हज़ार के होंगे, पंद्रह हज़ार के होंगे, मतलब एवरेज में लगभग आप बीस हज़ार के आसपास कह सकते हैं वो इतने में बेचने वाले हैं। क्योंकि चाइनीज फोन मेकर्स अगर ये बेटर प्राइस में दे रहे हैं, मतलब कि थोड़ा सा हायर मार्जिन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तो उनको हर एक यूनिट बेचने पर थोड़ा सा प्रॉफिट ही होगा यहाँ पर। और इसलिए बताया जा रहा है कि अगेन यहाँ पर जो इंडियन फोन मेकर्स हैं, जैसे कार्बन हो गया, लावा हो गया, माइक्रोमैक्स हो गया, वो यहाँ पर भी स्ट्रगल करने वाले हैं। ये वाला जो सेगमेंट है ना पंद्रह बीस हजार रुपए के मोबाइल फोन वाला, वहां पर भी अगेन इंडियन ब्रांड शायद नहीं टिक पाएंगे। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह है कि अगेन चाइनीज मार्केट ओवरऑल अगर आप देखोगे भारत के अंदर जो फोन मार्केट है उसमें थोड़ी सी गिरावट तो हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम उसको कोई बीट करने वाले हैं। लेकिन हाँ, जो अंबानी का Jio वाला फोन है वो पूरी तरह से टेक ओवर करने वाला है जो सस्ते दाम के फीचर फोन होते हैं वहां पर। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली इस समय फोन के मार्केट में क्या हो रहा है। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which among the following sector uses maximum commercial energy in India? यहां पर कौन सा सेक्टर सबसे ज्यादा कमर्शियल एनर्जी का इस्तेमाल करता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की अगर आप तैयारी करो, just use the code Ankit live, कोई भी आपको बैच लेना हो। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।